हाय गुड मॉर्निंग सत श्री अकाल आदाब नमस्कार वणक्कम एंड जय हिंद दोस्तों कैसे आप लोग? और आ गया आपका बंदा कूल और दुनिया है बड़ी फिजूल और मैं लेकर आया हूँ आज एक बहुत ही अच्छी न्यूज़। तो बंदा परवर थाम लो जिगर बन के प्यार फिर आया हूँ। खिदमत में आपकी हजूर फिर वही गुड न्यूज़ लाया हूँ। जी हाँ, आज गुड न्यूज़ है दिल्ली वालों के लिए, स्पेशली आज दिल्ली की बस ज़रूर जाएगी। दिल्ली की बस रेडी है गुड न्यूज़ लाने के लिए। बड़े दिनों के बाद गुड न्यूज़ फिर से आनी शुरू हो जाएँगी अब, क्योंकि अभी तक सब खबर ख़राब खबरें ज़्यादातर आ रही थी। हालाँकि मैं कोशिश करता रहता हूँ बीच बीच में कुछ अच्छा लेकर आऊँ। गुड न्यूज़ दिल्ली के लिए है कि दिल्ली की एक भविष्यवाणी और मेरी भविष्यवाणी भी है इसमें, और ये आईआईटी की भविष्यवाणी भी है। मैं थोड़ों को मिला के बनाया अपनी भविष्यवाणी को। <laughs> मैं भी तो एक पंडित बन गया हूँ ना, पोंगा पंडित नहीं, सॉरी कोविड पंडित। तो दोनों को मिला के बता रहा हूँ कि हमारा दिल्ली का पीक कब आ सकता है और कितने केसेस आ सकते हैं। दिल्ली में वैसे कल दो बीस हज़ार से ऊपर केसेस आए, बीस हज़ार एक सौ इक्यासी। हमारा पॉजिटिविटी रेट उन्नीस दशमलव छः था, सात डेथ हुई हैं। एक्टिव केसेस करीब अड़तालीस हज़ार के आसपास हैं। लेकिन अगर आप ध्यान करें तो जो केसेस की स्पीड है अब कम हो गई। कल शायद सोलह परसेंट इंक्रीज़ हुए केसेस। इस हिसाब से जो पीक का एक अनुमान लगाया जा रहा है वो लग रहा है कि 15 जनवरी से 20 जनवरी के आसपास ये पीक आ सकता है, यानी सिर्फ एक हफ्ते की और बात है, एक हफ्ते बाद पीक आ सकता है। केसेस मैक्सिमम कितने जा सकते हैं? जो आईआईटी ने बोला कि पैंतीस हज़ार से सत्तर हज़ार तक, पर मुझे लगता है कि पैंतीस हज़ार से मैक्सिमम पचास हज़ार तक केसेस जा सकते हैं। ठीक है, पैंतीस से पचास हज़ार, ये मेरा अपना टारगेट है। हो सकता है मैं गलत निकल जाऊं, कोई बात नहीं। अब अच्छी बात बताता हूँ। अच्छी बात यह है कि हॉस्पिटल एडमिशन जो ज़्यादातर बेड्स हैं वो अभी खाली पड़े हुए हैं। करीब करीब हमारे अस्सी प्रतिशत बेड्स अभी खाली पड़े हुए हैं। जनरली जितने भी कोविड केसेस आ रहे हैं उसका सिर्फ साढ़े तीन परसेंट केसेस एडमिट हो रहे हैं, जिसमें से सिर्फ पाँच से आठ दिन तक उनको एडमिट करना पड़ रहा है। ठीक है, और आ, और क्या ख़ास बात है, इस समय करीब 1600 पेशेंट एडमिट हैं कोविड के, जिसमें से कि साढ़े तीन सौ या चार सौ के आसपास मेरे ख्याल से ऑक्सीजन डिमांड पे हैं और 27 के आसपास वेंटिलेटर पे हैं। तो ये सब चीज़ें, और दिल्ली में इस समय करीब पचासी परसेंट लोगों को एक डोज लग भी चुकी है और हमारा सीरो पॉजिटिविटी रेट 90 परसेंट है। तो सब मिला जुला के जो खिचड़ी तैयार है उस खिचड़ी में बस अब थोड़ा सा घी डालने की देर है, थोड़ा अचार पापड़ के साथ ये खिचड़ी तैयार है। यानी कोरोना की खिचड़ी सिर्फ अब कुछ दिन की बात है, उसके बाद मिल के हम खाएंगे <laughs> कोरोना मुक्त खिचड़ी। आ, पंद्रह से बीस तारीख यानी एक हफ़्ता ही रहा, हफ़्ता दस दिन कह लो, हफ़्ता दस दिन और झेलना पड़ेगा हम लोगों को। उसके बाद केसेस धीरे धीरे कम हो जाएँगे और मुझे ऐसा लगता है कि फरवरी में ये केसेस काफ़ी कम हो जाएँगे और मार्च तक जाते थे काफ़ी हद तक हम कोरोना मुक्त हो चुके होंगे, काफ़ी हद तक। हंड्रेड परसेंट तो पता नहीं कब होंगे, वो तो ऊपर वाला ही जानता है। लेकिन खुश, खुशखबरी सिर्फ़ यही है और यही हाल मुंबई का होगा कि मुंबई में भी सेम प्रिडिक्शन किया जा रहा है। वहाँ पे भी ये उन्होंने प्रिडिक्ट किया पंद्रह से बीस जनवरी के बीच में पीक आएगा। मेरा मानना है कि बीस जनवरी के आसपास पीक मुंबई में आएगा। केसेस तकरीबन सेम ही होंगे दिल्ली और मुंबई के, थोड़ा सा मुंबई में कम हो सकते हैं, लेकिन कुल मिला के अब लगता है कि दुख भरे दिन बीते रे भैया, सुख भरे दिन आयो रे, शायद ऐसा लग रहा है, क्योंकि जिस गति से अब पहले केसेस डबल हो रहे थे, एक ही दिन में डबल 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 हो रहे थे, उस हिसाब से केसेस अब थोड़ी सी स्पीड कम हो गई है। अब फ्लैटनिंग शुरू हो जाएगी, अगले हफ्ते तक ये कर्व फ्लैट हो जाएगा, मतलब केसेस रुक जाएँगे एक जगह पे, फिर ये डाउन होने शुरू हो जाएँगे। तो सिर्फ हफ्ता दस दिन की और बात है, केसेस थोड़े बहुत बढ़ सकते हैं, लेकिन उसके बाद से केसेस वापस अपने ट्रेंड, और ये बताया जाता है और ये कहा जाता है, और देखा वैसे एक रूल है दुनिया का <laughs> कि slow and steady wins the race, लेकिन इस बार कोरोना जिस गति से ऊपर बढ़ा है उसी गति से नीचे आएगा, ये हम ज़्यादातर साइंटिस्टों का मानना है। मैं वैसे साइंटिस्ट नहीं हूँ, मैं एक अदना सा छोटा सा अदनान सामी डॉक्टर हूँ जो कभी-कभी थोड़ा बहुत अपना <clears throat> पंडिताना नेचर दिखा देता है, थोड़ा बहुत प्रेडिक्शन कर देता है। तो उस हिसाब से आ, कुछ मेरी भविष्यवाणी गलत निकलें तो बहुत अच्छी बात है, अगर ये कोविड और जल्दी चला जाए तो और अच्छी बात है। तो मुझे अपनी भविष्यवाणियों से कोई ज़्यादा लेना देना नहीं है, मेरा मन है कि जल्द से जल्द ये कोरोना ख़त्म हो और हम सब जाके अपने अपने काम में धंधे में लगें। रही बात लॉकडाउन की, मुझे पता नहीं पर्सनली मुझे लगता है कि लॉकडाउन शायद नहीं लगेगा दिल्ली में, ये ऐसा मुझे लगता है, ये मेरा ख्याल है, क्योंकि एडमिशन जो कि अभी तक बेड भरे नहीं हैं, खाली पड़े हुए हैं। इस बार वैसे हॉस्पिटल वालों का बहुत ज़्यादा अच्छा हाल नहीं है, कमाई का धंधा इस बार रुका हुआ है, मैं सच बता रहा हूँ, बहुत ज़्यादा अच्छा हाल नहीं है हॉस्पिटल का। शमशान घाट वालों का भी <laughs> कोई बहुत अच्छा हाल नहीं है, ना ही रहे तो अच्छा है। हाँ, कहीं कुछ ने तो पंडित अपने वो अंतिम क्रियाक्रम के लिए वहाँ से ननकऊ चनकऊ सब काफ़ी जगहों से आ चुके थे और लोग भी कि इमरजेंसी। और आज ये खबर भी है कि क्रिमिशन की भी इमरजेंसी उस पर देखा जा रहा है कि अगर इतने केसेस आ गए तो उनकी क्रिमिशन के लिए भी दिल्ली सरकार इंतजाम कर रही है। भाई इतना मत आगे की सोचो। <laughs> सही में आज ये पूरी खबर है पेपर में, अगर आप पढ़ें टाइम्स ऑफ इंडिया में, कि क्रिमिशन ग्राउंड्स की हालात का जायजा लिया गया है, उनके ऊपर कितना मैक्सिमम केसेस आ सकते हैं, हम कैसे उसको मैनेज करेंगे। भाई इतनी दूर की ना सोचो।
हम पहले ही निकल लेंगे चुपके से। मुझे नहीं लगता कि उसकी ज़रूरत पड़ेगी इस बार। इस बार सब भूखे पेट मरेंगे सब, <laughs> चाहे वो डॉक्टर हो या पंडित हो या मौलवी हो, सबका बेड़ा पार है ना। अरे नहीं, ऐसे तो ज़िंदगी चलती थोड़ी है, थोड़ा बहुत तो सबको मिलता ही रहता है। तो आप को मैं खुश तो कर दिया, लेकिन सावधान रहिए क्योंकि सत्ताईस लोग वेंटिलेटर पे हैं, तो फिर इन सत्ताईस में से मुझे लगता नहीं कि बीस भी बच पाएंगे, ठीक है। तो फिर इस तरह से थोड़ी बहुत डेथ तो होंगी। तो फिर बोलता हूँ, जिसके घर का एक भी जाता है उसके घर का सब कुछ चला जाता है। प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, एक महीने की बात है सिर्फ, थोड़ा सा कंट्रोल कर लीजिएगा। फिर चाइना की माँगा नागी सागा एक साथ मिलकर करते हैं। और दिल्ली की बस कहाँ जाएगी? दिल्ली की बस आज दिल्ली में रहेगी। ओ दिल्ली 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 मेरे घर, मेरे घर से ही शुरू हो गया आज।
दिल्ली विकासपुरी, दिल्ली उत्तम नगर, दिल्ली जनकपुरी, दिल्ली पालम, दिल्ली दिल्ली कैंट, दिल्ली दुल्ला कुआं, दिल्ली दुल्ला कुआं।
ए कोई मुआ, ओ कोई ना, ओ कोई ना, ओ कोई ना, ओ भले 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 भले। आऊँ आहूँ ऊ आऊँ आहूँ ऊ आऊँ आहूँ ऊ आऊँ आऊँ आहूँ ऊ आऊँ आहूँ ऊ आऊँ आहूँ ऊ आऊँ आऊँ आऊँ। नहीं, अब मैं जाऊँ, बाय।